नमस्ते, मेरा नाम शुभम है और आप मुझे ब्रेन ऑफ बिहार पे देख रहे हैं। जो सीआरसी का पोर्टल है वो तकलीफ दे रहा है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। लोगों को परेशानियां हो रही हैं क्योंकि काफ़ी लोग अप्लाई कर रहे हैं एक साथ और पोर्टल की कैपेसिटी कम है और धीरे-धीरे लोगों का एप्लीकेशन जा रहा है, लेकिन जिस रेशियो में जाना चाहिए उस रेशियो में नहीं जा रहा है। क्योंकि माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी बोले थे कि 5 लाख लोग रजिस्टर्ड हो गए, तो 5 लाख लोगों का एप्लीकेशन फाइनली सबमिट हुआ कि नहीं हुआ ये भी उनको संज्ञान में लेना चाहिए। खैर 25-30 हजार तक जो रिपोर्ट आ रहा है कि लोग अभी तक अप्लाई किए हैं। इसमें दूसरी बात ये है कि 25-30 हजार लोग अप्लाई किए, लेकिन एक आदमी का कम से कम 5-10 BOND भी हो सकता है। एक BOND तो मिनिमम होगा, मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है। जिसका मैच्योरिटी पूरा हुआ नहीं पूरा हुआ, लोग सब लोग अप्लाई कर दे रहे हैं जो जिनका डिपॉजिट है 22 मार्च 2022 के पहले और स्टार का 29 मार्च 2023 के पहले, यही गाइडलाइन में लिखा गया था। मैच्योरिटी का और इसका कहीं क्लियरिटी अभी तक नहीं है कि कौन लोग करें। तो मेरा राय था कि अगर आपका केवल मैच्योर्ड BOND है तो टोटल आप ऐड कर दीजिए, जिस, जिसके पास दोनों है, कुछ मैच्योर्ड है कुछ अनमैच्योर्ड है। लेकिन जो डिक्लेरेशन में लिखा जा रहा है कि मेरे द्वारा सारे बॉन्डों का डिटेल ऊपर दिया गया है, तो इस हिसाब से टोटल BOND को आपको ऐड करना चाहिए। और जो लोग पहले अप्लाई कर चुके हैं और कुछ BOND उनका छूट गया है तो उनको भी घबराने की जरूरत नहीं है, फिर मौका मिलेगा अप्लाई करने का। ये एप्लीकेशन जैसे ही प्रोसेस होगा, या तो अप्रूव होगा, रिजेक्ट होगा, या पार्टली अप्रूव होगा कि कुछ BOND आपका अप्रूव किया जाता है कुछ नहीं। यहाँ BOND वाइज डेट वाइज कहीं पेमेंट का बात नहीं किया गया है किसी सर्कुलर में, ना अमाउंट वाइज कि आपको इतना ही मिलेगा। ये डिसीजन सारा सीआरसी और पूरा कमेटी के हाथ में है। बहुत सारी दिक्कत है, डेथ क्लेम है, एमआईएस है, क्लियरिटी नहीं है, जिसकी उसमें मेंबरशिप नहीं है। ये चीज तो सहारा को क्लियर करना चाहिए कि जबकि सहारा डिक्लेयर कर चुकी है ऑलरेडी कि केवल हम मेंबर लोगों से पैसा जमा कराते हैं सोसाइटी से, तो बिना मेंबरशिप का कैसे BOND इशू हो गया? ये मामला फंसेगा। हाँ, आपके पास BOND पे नहीं है, आप नॉट अप्लीकेबल या जीरो जीरो डाल के निकल सकते हैं। अकाउंट नंबर डाल दें, कंट्रोल नंबर डाल दें, रसीद नंबर डाल दें और स्कैन करके आप BOND दे ही रहे हैं। तो बिना मेंबरशिप का कैसे BOND इशू हो गया जब बिना सब मेंबर ही है? तो इसका इंटरनल कुछ ना कुछ रास्ता सहारा निकालेगी या सहारा के पास होगा कि हमारे कुछ बॉन्डों पे मेंबरशिप नहीं है, उनका अकाउंट नंबर आप डालिएगा तो उनका मेंबरशिप नंबर ब्रांच से बता दिया जाएगा। क्योंकि बाद में इंटरनली इशू कर दिया गया हो मेंबरशिप नंबर, BOND छपने के बाद, क्योंकि बिना मेंबर का सोसाइटी में डिपॉजिट सहारा डिक्लेयर किया है कि हम नहीं लेते हैं, केवल इंटरनल लोगों से, मतलब जो सोसाइटी के मेंबर हैं उन्हीं से हम डिपॉजिट लेते हैं, तो बिना मेंबरशिप का नहीं होगा। अगर नहीं अवेलेबल है तो आप वहीं करिए, जो अकाउंट नंबर है वहीं डालिए, आगे जो होगा सहारा की तरफ से गाइडलाइन आएगा उस हिसाब से कीजिएगा। रही बात अब की कुछ संगठन के लोग और जो भी इसका विरोध कर रहे हैं उनसे हम कहना चाहते हैं कि विरोध करिए, सही चीज़ है, सरकार का विरोध नहीं होगा तो किसका होगा। लेकिन एक बात का आप लोग ख्याल रखिए कि आपने पैसा सहारा में जमा किया था और उसमें सरकार गारंटर नहीं थी कि आपका पैसा दिलवाएगी। सरकार क्लियर लिखवाई थी सहारा के इस पे, BOND पे भी बाद में लिख के आया होगा और वेबसाइट पे तो डिक्लेयर किया ही गया है कि सरकार किसी तरह से इसमें अंडरटेकिंग या गारंटर नहीं है, आप अपने सूझबूझ से पैसा जमा करें। जैसे आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो पहले ही लिख दिया जाता है कि आपका इन्वेस्टमेंट है बाजार जोखिमों के अधीन है, बाजार के जोखिमों को आप समझते हैं कि आपका पैसा डूब भी सकता है, बढ़ भी सकता है, अपने रिस्क पे करें। उसका भी लाइसेंस सरकार दी रहती है, सेबी कंट्रोल करते रहती है हर एक शेयर मार्केट को, लेकिन एक डिक्लेरेशन रहता है कि आप अपने समझ बूझ से ही पैसा जमा किए करें, बढ़ेगा तो आपका, घटेगा तो आपका। उसी तरह से सहारा में, में अपने पैसा जमा किया गया तो सरकार को आप गलत क्यों ठहरा रहे हैं? जितना आप सरकार पे भिड़े हुए हैं, क्योंकि एजेंट जमा कराया और इन्वेस्टर जमा किया, इन लोगों का गलती नहीं है। अगर इन्वेस्टर आप इतना जागरूक थे तो क्यों किए कि जब जान रहे थे कि सहारा एक प्राइवेट संस्था है और इस, इसमें रिटर्न ज़्यादा था, उसका लालच आपको नहीं था जमा कर रहे थे तो कि हमने पंद्रह परसेंट बारह परसेंट इंटरेस्ट के लालच में किया, तो जहां रिस्क ज़्यादा रहता है वहां रिटर्न ज़्यादा मिलता है। सहारा ने दिया भी है बारह परसेंट पंद्रह परसेंट, तो लोगों को उम्मीद था कि मिल जाएगा। हाँ, ये अलग बात है कि वो गलत दिशा में गई और कंपनी फंस गया। तो जब फंस गया तो इसका उपाय क्या है? अल्टीमेट है कि लोगों का पैसा कैसे हूं मिल जाए। लीगल में तो आप दस साल से लड़ ही रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का भी आके एक बार खिलाफत कीजिए कि डेट क्यों नहीं मिल रहा है अठारह उन्नीस बीस का, क्योंकि ये जो पैसा आया है ये सेबी ने जब्त किया था, सीज किया हुआ पैसा था। सोसाइटी का पैसा एमबी वैली में लगा हुआ है, उसका नीलामी होगा तब जाके आपका कहीं ना कहीं भुगतान शुरू होगा, जहां पूरा भुगतान का बात है। ये मात्र बाईस सौ तिरपन करोड़ रुपया वो भी सहारा सेबी अकाउंट में सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का जमा था। आप लोग दिल्ली हाई कोर्ट का ऑर्डर पढ़िए, बहुत सारा बदलाव इसमें होने होगा। अभी ये इनिशियल टेस्ट चल रहा है कि कैसे कितना इन्वेस्टर है, ये भी डाटा गलत होने वाला है कि दस करोड़ इन्वेस्टमेंट है, दस करोड़ लोगों का इन्वेस्टमेंट इसमें है, ये गलत होगा। आज ही लिख लीजिए, दो से तीन करोड़ भी अगर लोग अप्लाई कर दें तो बहुत है। लोग, ये BOND का हम बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि एक आदमी का बीस बीस BOND है और सारा काउंट हो रहा था इंडिविजुअल।
उस चीज को देखते हुए बोला गया कि एक करोड़ लोगों का पैसा मिल जाएगा दस दस हजार से अगर शुरुआत किया जाता है। तो। लेकिन यहाँ तो मैटर अलग है। जो दिल्ली हाई कोर्ट में रखा गया था सहारा की तरफ से बात कि क्रेडिट में चार करोड़ लोग, सहारियन में तीन पॉइंट सेवन वन मतलब पौने चार करोड़ लोग, और डेढ़ करोड़ लोग हमारा में और सैंतीस लाख लोग स्टार में, सब मिला के नाइन पॉइंट एट एट इन्वेस्टर लोगों का पैसा है। तो ये डाटा गलत होने जा रहा है क्योंकि नौ करोड़ लोग नहीं थे, नौ करोड़ BOND था। एक ही आदमी का तीनों सोसाइटी में जमा है, एक भी एक ही सोसाइटी में चार मेंबरशिप है एक आदमी का, और ये आदमी काउंट हो रहा है अलग अलग। तो सहारा भी अपना बढ़ा चढ़ा के दिखाने के लिए दिखा दी कि दस करोड़ इन्वेस्टर है मेरे पास, और ऐसा कोई सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं था कि सबको एक जगह जोड़ के देखा जाए। लेकिन अब जो आधार से अप्लाई हो रहा है तो चारों सोसाइटियों का मामला एक जगह आ जा रहा है। भले आपका दस लाख का इन्वेस्टमेंट है, लेकिन चारों सोसाइटियों का BOND उसमें डाला जा रहा है। तो एक आदमी का बीस BOND हुआ तो BOND की संख्या घटेगी और इन्वेस्टरों का भी उसी रेशियो में घटेगा। रेशियो की अगर दो करोड़ लोग का ही ये टोटल पैसा था, तो आप लोग इसका इंतजार करें कि मैक्सिमम कितना लोग क्लेम कर पाते हैं, BOND नहीं कितने लोग। हमारे हिसाब से दो से तीन करोड़ लोगों तक जाते जाते दम तोड़ देगा, इससे ज्यादा इन्वेस्टर नहीं है। ये अलग अलग मेंबरशिप बनने के कारण, रिपीट होने के कारण, एक ही आदमी है जो जिसका पैसा सहारियन में है, हमारा में है और यूनिवर्सल में है, अब वो अलग अलग काउंट हो रहा था क्योंकि जो डाटा दिया गया था चार करोड़, तीन करोड़ और डेढ़ करोड़ का, वो एक ही आदमी था जो तीनों सोसाइटी में था। अब बोल दिया गया कि दस करोड़ इन्वेस्टर हैं। उसी तरह से इनका बारह लाख एजेंट चलते हैं। कुछ एजेंट ऐसे थे जो कि जमा करता थे और उनका कोड खुलवा दिया गया और काउंट हो गए कि एजेंट है। तो एक्टिव एजेंट कितने हैं जो कि एक्चुअल सहारा के लिए काम करते हैं, एक लाख से ज्यादा नहीं हो, और जमाकर्ता दो से तीन करोड़ के बीच में हो जाए तो ये बहुत है, ये मेरा अनुमान है। तो बहुत सारा बदलाव इसमें होगा। जो दस हजार वाला मैटर था वो भी बढ़ेगा, क्योंकि जब लॉगिन करता है पांच लाख, लेकिन फाइनल क्लेम अभी तक पच्चीस तीस हजार लोगों का गया है, लेकिन इसमें एक लाख से ज्यादा BOND चला गया होगा। धीरे धीरे ही बढ़ रहा है और इकतीस जुलाई तक लास्ट डेट है इनकम टैक्स का, तो ओटीपी का लोड आधार वाले साइड पे भी इनकम टैक्स के चलते भी बहुत ज्यादा है, जिससे कि थोड़ा दिक्कत हो रहा हो। इकतीस के बाद ये नॉर्मल हो जाएगा। अभी भी रात में जो अप्लाई कर रहे हैं उनका सक्सेसफुल हो रहा है, तो घबराने वाली बात नहीं है। कहीं ना कहीं शुरू हुआ है प्रोसेस, इसको सपोर्ट करने की जरूरत है। आज जो संगठन विरोध कर रहे हैं उनका भी हम समर्थन करते हैं कि सरकार के खिलाफ आवाज उठाते रहिए, तभी सरकार सुनेगी। ऐसे आप बोलिएगा एक आदमी आवाज उठाएगा तो नहीं सुन, तो सबका समर्थन करते हुए लेकिन सरकार का भी सहयोग करना जरूरी है कि ये पैसा दिलवाने के कदम में इतना आगे बढ़ी और ये काम करवा रही है।
क्योंकि ये पैसा सहारा को देना था, सहारा ने नहीं दिया, लीगल पेच में फंस गया, कोर्ट में डेट नहीं पड़ रहा है, फाइनल डिसीजन नहीं हो रहा है, नीलामी नहीं हो पा रहा है, तो दिक्कत 500 है। लेकिन जो पैसा पड़ा हुआ था और वो निष्क्रिय था, जो सहारा भी बोल रही थी और पब्लिक भी बोल रही थी कि जो पच्चीस हजार करोड़ है इसको पहले बांट दिया जाए तो फिर आगे हम बढ़ेंगे। तो उसी दिशा में अमित शाह जी बोले कि पांच हजार करोड़ से स्टार्टिंग है, जैसे ये खत्म होगा हम नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट ले आएंगे। तो इससे ज्यादा और सरकार क्या करे? और जो लोग विरोध कर रहे हैं उनसे हम पूछना चाहते हैं कि जो प्रपोर्शनेट है कि दस हजार रुपया दिया जाएगा या सबको दिया जाएगा, तो मेरा ही फॉर्मूला अगर आप लोगों को ठीक लगता है तो उसका समर्थन करें कि दस हजार या बीस हजार या तीस हजार आप दीजिए, लेकिन जिसका जिस रेशियो में जमा है उसी रेशियो में दीजिए। ये मांग जरूर आप रखिए कि ऐसा ना हो कि बीस लाख वाले को भी आप दस हजार दे रहे हैं, रेशियो में बीस परसेंट दीजिए, दस परसेंट दीजिए कि बीस लाख है तो दस परसेंट मिलेगा तो दो लाख हुआ। यही फॉर्मूला काम करेगा। नहीं तो इसके अलावा किस रेशियो में बांटा जाए कि पांच हजार करोड़ से आपका दो करोड़ लोगों का भुगतान कर दिया जाए और टोटल भुगतान संभव हो। तो वो लोग ज्यादा बेचैन है जिनका दस लाख बीस लाख है। हालांकि ज्यादा जिसका है उसका पेमेंट करने में सरकार को फायदा है। कैसे फायदा है? जितना ज्यादा आप इससे रिफंड लीजिएगा इंटरेस्ट पोर्शन उतना ज्यादा रहेगा और इंटरेस्ट पे टीडीएस कटेगा। टीडीएस होता है इनकम टैक्स। अढ़ाई लाख तक का स्लैब अभी फ्री है और पाँच लाख तक का एग्जेम्पशन मिलता है कि पाँच लाख तक का अगर आपका इनकम है तो भी कोई टैक्स नहीं लगता है और रिफंड हो जाता है अगर आपका टीडीएस जमा। लेकिन पाँच लाख से ऊपर आप जैसे बढ़ते हैं बीस परसेंट, दस लाख से जैसे ऊपर बढ़िएगा तीस परसेंट, तो अगर किसी का बीस लाख रिफंड हो जाता है तो उसमें दस से ऊपर और बीस से नीचे जो पोर्शन है इंटरेस्ट का उस पर तीस परसेंट इनकम टैक्स आपको लगेगा, दस परसेंट टीडीएस कटेगा और बीस परसेंट आपको सेल्फ जमा करना पड़ेगा आईटीआर फाइल करके, क्योंकि अढ़ाई लाख से जिसका इनकम ज्यादा है उसको आईटीआर फाइल करना है, मैंडेटरी लिमिट है अढ़ाई लाख ही। तो अगर छोटे-छोटे निवेशकों का पैसा मिल रहा है जिसका एक लाख है दो लाख है, तो उसमें सरकार को भी कोई बेनिफिट नहीं होगा, टीडीएस भी कटेगा तो वो रिफंड आ जाएगा पब्लिक के अकाउंट में आईटीआर फाइल कीजिएगा तो। लेकिन जिनका इनकम पांच लाख से ज्यादा बढ़ गया उस पर तो उनको इनकम टैक्स लगेगा मिनिमम बीस परसेंट, तो बीस परसेंट के हिसाब से सरकार के खाता में जाएगा। तो सरकार को तो फायदा था कि जितना ज्यादा है लोगों का सबका दे दीजिए, मैक्सिमम है ऊपर से उठाइए, तो सरकार को भी बीस परसेंट टैक्स आता, पांच हजार करोड़ में एक हजार करोड़ सरकार का इनकम हो जाता। तो सरकार की मंशा ये नहीं है कि पैसा अपने पॉकेट में डाल दिया जाए, सरकार का है कि मैक्सिमम लोगों को टच किया जाए जिसको दस बीस हजार का रिलीफ मिल सके। नहीं तो आप लोग एक सजेशन दीजिए कि किस रेशियो में इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। आप लोग समझिए कि आप ही सरकार है, ताकि सबको पैसा या फुल पेमेंट मिल जाए। रही बात की और भी पैसा लाए सरकार, तो सरकार तो बोली हुई है कि पच्चीस हजार करोड़ तक हम जाके सुप्रीम कोर्ट से रिलीज करा लाएंगे, सीजर का कहीं बात नहीं है, सब डिपार्टमेंट को रोका गया है। नहीं तो एक अटैचमेंट इनकम टैक्स का आप लोग को हम लोग बताए थे कि अड़तीस हजार करोड़ का केवल एक कंपनी में अपील था सहारा के, एक ग्रुप के एमबी वैली या बड़ी कंपनी कोई थी जिसमें अड़तीस हजार करोड़ का इनकम टैक्स का खाली अपील चल रहा है। उसी अपील का डिसीजन आ जाएगा सुप्रीम कोर्ट से तो रिकवरी में सारा पैसा खींच लेगी सरकार, काहे के लिए इतना लोग का माथापेची करेगी। तो सबको रोका गया है कि अपना अटैचमेंट आप एक तरफ रखिए, अभी पब्लिक परेशान है, उसका भुगतान शुरू करने दीजिए। इससे सहारा को भी राहत मिलेगी और पब्लिक को भी मिलेगी और एजेंट लोगों को भी मिलेगी। और शुरुआती दौर में साइट नहीं चल रहा है, इस दिक्कत आ रहा है, साइबर कैफे वाले नहीं इतना टाइम दे सकते हैं किसी को अप्लाई करने के लिए, ये दिक्कत है, लेकिन इसका सॉल्यूशन भी लिया जाएगा। जब अमित शाह जी दो दिन बाद ही बता दिए कि पांच लाख लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया, तो इसको आप निगेटिव क्यों ले रहे हैं? इसको आप देखिए कि फॉलोअप कितना है। देश के गृह मंत्री को इतना टाइम है कि सब चीज का फॉलोअप लेते रहें और याद रहेगा। तो उनकी जागरूकता देखिए कि वो दो दिन बाद ही उनको पता है कि इसका मतलब फॉलोअप ले रहे हैं कि पांच लाख लोग रजिस्टर्ड हो गए। ये भी जानकारी होगा कि मात्र तीस हजार क्लेम गया, इस पे कार्रवाई कीजिए, पोर्टल का कैपेसिटी बढ़ाइए। इस पे चर्चा अभी दस दिन हुआ है, दस दिन भी नहीं हुआ, अठारह से आज छब्बीस, आठ दिन हुआ है। इकतीस जुलाई तक आप इंतजार करें, इकतीस जुलाई के बाद जब आईटीआर का डेट समाप्त हो जाएगा इंडिविजुअल का, तो लोड कम होगा आधार वाले साइट पे भी, और इधर भी कैपेसिटी बढ़ाने का कहीं ना कहीं बात चल रहा होगा। और ये ऐसा नहीं है कि हम बोले और तुरंत कुछ हो जाएगा, पूरा कमिटी है, माननीय चीफ ये सुप्रीम कोर्ट के जज हैं रिटायर इस कमेटी में, तो सबकी सहमति से कोई चीज आएगा। सहारा है, डेथ क्लेम क्या करना है, एमआईएस करना है, क्या करना है, ये सारा क्लियरिटी ऐसे एकाएक नहीं आ जाएगा, कुछ ना कुछ आएगा, लेकिन पूरा कमेटी जब बैठेगी, मीटिंग में फाइनलाइज होगा, तब जाके नोटिफिकेशन या साइट पे ही आ जाएगा। इसमें समर्थन करने का जरूरत है कि जो हो रहा है उसको होने दिया जाए, ऐसा कोई काम नहीं कर दे कि सहारा के तरफ से कोई आइए लगा दिया जाए कि पेमेंट को रोका जाए, काफी तकलीफ हो रहा है, सहारा तो चाह ही रही है, जैसे फंसा हुआ था मैटर उसे फंसा रहे, मेरा पैसा बचा रहे। अभी तो ये है कि तीस दिन में सहारा को उधर से ओके करना है, क्योंकि सहारा को एक एक क्लेम को खोल के देखना होगा कि आप क्या अपलोड कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, अमाउंट नहीं करेंगे। इसीलिए तीस दिन का टाइम सहारा को दिया जाता है, तीन दिन बोला जाता है, तीन दिन में कर दो तो कैसे संभव है। जिस तरह से सहारा ने सेबी ऑफिस में डेढ़ सौ ट्रक भेज दिया कि आप जांच कीजिए, तो इस बार अब सहारा की बारी आ गई है।
कि जितना क्लेम होगा वो सहारा के पोर्टल को होते हुए जाएगा और सहारा के लॉगिन से पहले अप्रूव होना है। तो अपना कैपेसिटी दिखाई कि मेरे पास जो 12 लाख एजेंट थे तो ऑफिस स्टाफ कितना है कि जल्दी से जल्दी इसको अप्रूव कर देते हैं। ये अपना हाथ खड़ा नहीं करे कि हम एक महीना में मात्र दस हजार क्लेम को वेरीफाई कर सकते हैं। ये भी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि आप, आप तो क्लेम करके निश्चिंत हो गए, अब टेंशन बढ़ गया सहारा का, और टाइम लिमिट है कि 30 दिन के अंदर ही आपको कर देना है, नहीं तो आप पे कार्रवाई की जाएगी, आपको बोला जाएगा कि आप जानबूझ के सहयोग नहीं कर रहे हैं। तो देखने वाली बात है कि सहारा जिस तरह से सोई हुई है अभी तक कोई गाइडलाइन नहीं है, कहीं कुछ नहीं है। जितना हम लोगों को पता है उतना ही सहारा के जो ब्रांच मैनेजर है, फ्रेंचाइजी मैनेजर, किसी को कुछ इंटरनल इंफॉर्मेशन नहीं है कि क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए। हम लोग अपने समझ बूझ से बता रहे हैं, अब आप लोग जो समझ में आ रहा है कर रहे हैं। ठीक है, सपोर्ट करने की जरूरत है। इतने इन्वेस्टर नहीं हो सकते हैं 9 करोड़, ये रिपीटेशन है एक ही आदमी का चारों सोसाइटियों में, ये चीज क्लियर हो जाए। पैसा है, पैसा छियासी हजार करोड़ बोला गया था विथ इंटरेस्ट अभी 1.5 लाख करोड़ या दो, दो लाख करोड़ हो सकता है, लेकिन इन्वेस्टर इतने नहीं है। इसीलिए एक आदमी को 10,000 जो शेयर आ रहा था वो 50,000 1 लाख तक पहुंच सकता है, जो मेरा अनुमान है पहले लॉट में ही कि 5,000 करोड़ रुपया भी कम नहीं होता है। और जिस रेशियो में क्लेम आएगा एक तीस दिन में, तो अगले 30 दिन में उस पर बैठक होगी कि क्या पैसा रिलीज किया जाए, क्योंकि ना इंटरेस्ट ना मैच्योरिटी कुछ पूछा नहीं जा रहा है, सबको अपने हिसाब से किया जाएगा ऊपर से कि आपका 10 BOND है तो ना BOND वाइज कुछ भी क्लियरिटी बताया नहीं गया है, आप केवल बता दीजिए कितना अमाउंट कब जमा किए थे। जिनका पूरा नहीं पूरा आप लोग एप्लीकेशन दे दीजिए, जो होगा सो देखा जाएगा। 22 मार्च 2022 के पहले जो भी जमा किए हैं सब आप अप्लाई कर दीजिए। और रही बात अपने मोबाइल से करने का, तो आधा प्रोसेस आप मोबाइल से कर सकते हैं सही सही भर के स्कैन कर लीजिए। जो एक एक BOND है वो 200 केबी में होना चाहिए। अगर आपका बड़ा आप स्कैन कर रहे हैं फाइल बड़ा हो जा रहा है तो बहुत सारा सॉफ्टवेयर आता है, गूगल क्रोम में आप ऊपर सर्च कीजिए कंप्रेस पीडीएफ, पहले पीडीएफ में आप स्कैन कर लीजिए, उस पीडीएफ को कंप्रेस कर लीजिए, और ज़्यादा कंप्रेस नहीं करना है, 200 केबी बोल रहा है तो 180, 150, 100 केबी तक कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादा कंप्रेस करिएगा तो क्वालिटी लो हो जाता है, क्वालिटी लो होगा तो वहाँ खुलेगा तो क्लियर दिखेगा नहीं आपका अकाउंट नंबर अमाउंट। तो उतना ही क्वालिटी करें, एक बार खोल के उसको आप जब आप अटैच कर रहे हैं तो देखें कि सही BOND अपलोड हो रहा है कि नहीं। जो ऊपर डिटेल भर दीजिए किसी और BOND का और अटैचमेंट में कोई और BOND आप सेलेक्ट कर दीजिए तो गड़बड़ा जाएगा। तो अटैचमेंट करते समय ध्यान रखना है कि कंप्रेस करके स्कैन करके पीडीएफ सब अपने पास लाइन से रखें। BOND नंबर 1 2 3 4 या BOND अमाउंट लिख दीजिए कितना का है, चाहे सोसाइटी का नाम चाहे अपने नाम। रीनेम पीडीएफ को जरूर कर लीजिएगा कि BOND 1 2 3 4 5 अगर 10 BOND है तो, और दसों को बारी बारी से आप सेलेक्ट करके उसमें ऐड करें ताकि कंफ्यूजन नहीं हो ऐड करते समय, क्योंकि जब आप ऐड करते हैं तो हो सकता है कि कोई गलत फाइल ऐड हो जाए, तो ऊपर डिटेल कुछ और का फाइल कोई और अपलोड हो जाएगा, तो वहाँ पे रिजेक्शन का चांस रहेगा। रही बात PAN कार्ड की, PAN कार्ड आपका पचास के बी में मांग रहा है, तो वो ऐड कर दीजिए। दूसरा प्रिंट करके साइन करना है आपको, प्लेस लिखना है, प्लेस में जहाँ से अप्लाई कर रहे हैं, मोबाइल नंबर और साइन आपका अगर याद है कि हिंदी इंग्लिश किसमें आप करते हैं, कंफ्यूजन है तो दोनों में कर दें, हिंदी में भी कर दें, इंग्लिश में कर दें, जिसका कंफर्म है कि हम हिंदी में करते हैं तो हिंदी में कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब रही बात कि बैंक का नाम फेच करना चाहिए इसको, जैसे कि हर एक डाटा आपका ले ले रहा है आधार से, तो वहाँ बैंक अकाउंट नंबर, बैंक का नाम खाली दिखा रहा है, लेकिन फॉर्म जो प्रिंट हो रहा है उस पर नहीं ले रहा है, तो कोई कोई लोग हाथ से लिख दे रहे हैं, तो लिख देंगे तो भी गलत नहीं होगा, लेकिन ये सॉफ्टवेयर की कमी है, सॉफ्टवेयर से भी वहाँ बैंक का नाम प्रिंट होके आ जाना चाहिए। उम्मीद है कि सुधार किया जाएगा जो जो खामियां हैं इस पोर्टल में CRCS के द्वारा, वो ऑटोमेटिक आ जाना चाहिए बैंक का नाम। आप लिख दीजिए अलग बात है, लेकिन वहाँ जो दिख रहा है आप अप्लाई करते समय वो आना चाहिए। कुछ लोगों का कंप्लेन था कि AIRTEL PAYMENT BANK दिखा रहा है, हाँ, तो एयरटेल ने इसके पहले 2018 में बहुत बड़ी गड़बड़ी की थी कि बिना आपके प्रॉपर कंसेंट के आपका सेविंग अकाउंट खोल दिया गया था। अब एयरटेल क्या है, एयरटेल तो सिम देती है, तो इंडिया में अभी एक्टिव छः पेमेंट बैंक है, वो फुल बैंकिंग नहीं है, आपको लोन नहीं देगी, क्रेडिट कार्ड नहीं देगी, लेकिन उसका लिमिट है दो लाख रुपया तक वो डिपॉजिट ले सकती है और आप उससे पचास हज़ार कैश निकाल सकते हैं और एक लाख तक का ट्रांजेक्शन, कुछ लिमिटेड बैंकिंग करने का आरबीआई परमिशन इन लोगों को दिया था, लेकिन एयरटेल ने इसका गलत इस्तेमाल किया, जिसके चलते इसको पाँच करोड़ का पेनल्टी भी लगा था, क्योंकि बिना कंसेंट का आप सिम लेने जा रहे हैं, अंगूठा लगा रहे हैं, आधार दे रहे हैं, तो सिम तो आपको मिल गया, साथ में सेविंग अकाउंट भी खोल दिया जा रहा था। तो इसमें और कुछ लोगों का गैस का सब्सिडी भी चला गया था AIRTEL PAYMENT BANK में कुछ दिन पहले, जिसको बोला गया था कि यार तुरंत आपका लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा, आरबीआई ने दिया जब इसको फटकार, तो ये बोला कि हम वापस कर रहे हैं ओरिजिनल बैंक में जो कि आपका आधार से लिंक, क्योंकि ये भी आधार लिंक बैंक अकाउंट पकड़ रहा है, तो आपका पेमेंट बैंक में है अकाउंट, एयरटेल हो, जियो हो, पेटीएम हो, तो वो दिखा रहा है। तो लेकिन जिसका दस बीस हजार है ठीक है, एक लाख तक, इसमें दो लाख तक डिपॉजिट जा सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो मेरा हिसाब से इस पे भी सीआरसी को कदम उठाना चाहिए कि जिसका इस पेमेंट बैंक का ले रहा है उसमें पेमेंट नहीं भेजा जाए और पार्टी को ऑप्शन दिया जाए कि आप अपना बैंक अकाउंट नंबर लॉगिन करके बताइए कि किस में आपको पैसा चाहिए, या गाइडलाइन आधार वाले को भी दे दिया जाए, आधार का जो वेबसाइट है, कि आप पेमेंट बैंक को वहां से लिस्ट से हटाइए कि सहारा का पेमेंट जो आ रहा है वो वहां से फेच जो कर रहा है ऑटोमेटिक वो नहीं दे। और जिनका सही से सेविंग अकाउंट सब टर्म एंड कंडीशन पेमेंट बैंक का चला चला रहे हैं और उनका वो बैंक दिखा रहा है तो उसमें भी पैसा आ जाएगा, तो आपका कहीं जाने वाला नहीं है। उसका आईडी पासवर्ड और सब कुछ सही रखिए, ऐसा ना हो कोई हैकर आपका वो हैक कर ले और पैसा निकाल ले।
अगर नहीं है, किसी को चेंज करना है तो कस्टमर केयर से बात करके अपना एयरटेल वाला बैंक अकाउंट बंद कीजिए और किसी और बैंक में है तो ठीक है, नहीं तो नया खाता खुलवा लीजिए आधार से और अब उसके बाद अप्लाई कीजिए। आज जो अप्लाई कर दिए हैं वेट करें, AIRTEL PAN Payment Bank भी अगर गया है तो दो लाख तक का पेमेंट उसमें आ सकता है। जब पैसा आएगा तो आप दूसरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर लीजिएगा कस्टमर से बात करके, कस्टमर केयर, और उससे अपना सब कुछ आईडी पासवर्ड सब लॉगिन करके चेंज उंज करके ठीक ठाक करके रखें। और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, घबराने वाली कोई बात नहीं है। लेकिन इसको सीआरसी की तरफ से देखा जाना चाहिए कि AIRTEL PAYMENT BANK को नहीं लिया जाना चाहिए, क्योंकि इसमें गड़बड़ी होने का चांस ज़्यादा रहता है, क्योंकि वो आधार से पकड़ रहा है तो पकड़ ले रहा है। बाकी सब भी कंफ्यूजन बहुत सारा है। हम किसी भी संगठन का विरोध नहीं करते हैं, सरकार का खिलाफ आप खिलाफत कीजिए, लेकिन अल्टरनेट रास्ता भी बताइए कि क्या होना चाहिए। खिलाफत सरकार का ही होगा, दूसरे विपक्ष का खिलाफत तो हो नहीं सकता है, लेकिन अल्टरनेट कुछ उपाय भी रहना चाहिए कि इसके अलावा भी कोई रास्ता है। क्योंकि बाईस सौ तिरपन करोड़ जो क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का मात्र पैसा था, उससे ऊपर उठ के पाँच हज़ार करोड़ दिया गया है। क्योंकि लीगली आप चलिएगा तो केवल बाईस सौ तिरपन विथ इंटरेस्ट मिलना था इसको, और जब बोला जा रहा है कि और भी पैसा हम निकाल लेंगे सहारा सेबी अकाउंट से, तो कोई ऑब्जेक्शन कोई नहीं करेगा। नहीं तो सहारा ही ऑब्जेक्शन कर देती है, अगर सरकार के डर से कहिए या सहयोग करने के लिए कहिए। सहारा भी शांत है इसीलिए, नहीं तो इसके पास बड़े बड़े एडवोकेट हैं, एक ठो आई ऐसे लगाएगी कि पेमेंट रुक जाएगा। तो वो सरकार के प्रेशर से कहिए, जो लोग बोल रहे हैं कि सरकारें सहारा से मिल गई हुई है, तो अगर सरकार का को सहारा से मिलने से पब्लिक का पैसा भुगतान हो जाता है तो इसमें गलत कहाँ है? हम सहारा का विरोध करते हैं, उसके गलत मैनेजमेंट का विरोध करते हैं, तो क्या विरोध करने से सब निजात निकल जाएगा? अगर किसी का सोल्यूशन निकल रहा है, विरोध करने का टाइम खत्म हो गया। सहारा ने जो किया उसका परिणाम उसके सामने है। इतनी बड़ी कंपनी और धरातल पे आ गई है, तो आप लोग जो सहारा किया वो भुगत रहा है। अब रही बात कि सबका कल्याण किसमें है, भुगतान करने में। वो अब सरकार सहारा से मिल के कराए या सहारा को जेल में करके कराए, भुगतान सबसे जरूरी है। तो हमको हम ये नहीं मानते हैं कि सरकार सहारा से मिली हुई है, सरकार सहारा पे प्रेशर दी हुई है कि तुम इधर उधर नहीं करोगे, जो कह रहे हैं वो करोगे। और सरकार इतनी मजबूती से है कि सहारा को भी डाउन होना पड़ा है, नहीं तो सहारा चली जाती सुप्रीम कोर्ट में, पैसा रोक सकती थी, अभी भी रोक देगी। तो ये सरकार की उपलब्धि है कि सहारा को भी कंट्रोल में लेते हुए भुगतान किया जा रहा है। और अगर भुगतान हो रहा है तो किसी से भी मिलना पड़े वो अच्छा ही है, भुगतान होना चाहिए चाहे जैसे हो। एक UPDATE और है कि जो स्टाफ लोगों का, एम्प्लॉय लोगों का केस सुप्रीम कोर्ट में गया था, उसकी 24 तारीख को डेट लगी हुई थी, उसकी सुनवाई हुई है और उसमें नोटिस इशू किया गया है पार्टी लोगों को, और अगला डेट एक महीना आगे, माने चार वीक के बाद बोला गया है कि लिस्ट कीजिए, और टेंटेटिव डेट 25 अगस्त को दिया गया है। और आईआरडीए और सहारा लाइफ वाला मैटर था, वो सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि आप फिर से इस पे विचार कीजिए सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल को। वो तीन अगस्त को डेट बोला गया कि तीन अगस्त को सुनवाई कीजिए। तो सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल में तीन अगस्त को सहारा लाइफ वाला मामला को सुना जाएगा और 25 अगस्त 2023 को ये स्टाफ लोगों वाला मैटर सुनवाई किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। अभी नोटिस इशू कर दिया गया है, इसका मतलब कि मैटर को टेकअप किया जा रहा है और इसमें भी कुछ हो सकता है जिससे एम्प्लॉय लोगों का कल्याण हो सके। खैर अभी के लिए इतना ही। फिर कोई अपडेट, कोई आप लोगों को प्रॉब्लम होगा तो कमेंट कीजिएगा, तो हम आप लोगों को अगले वीडियो में बताएंगे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।